Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Tejas Networks की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। करोड़ में नंबर्स है। इनकम है 1339 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 575 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 320.5 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इनकम में बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिला है। इस बार का अदर ऑपरेटिंग रेवेन्यू भी बहुत अच्छी जनरेट हुआ 156 करोड़ का। एक्सपेंसेस है 1106.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 623.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 347.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंस भी इंक्रीज किया, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 232.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 48.7 करोड़ का लॉस है और मार्च 23 क्वार्टर में 27 करोड़ का लॉसेस है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 146.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 44.8 करोड़ का लॉस है और मार्च 23 क्वार्टर में 11.4 करोड़ का लॉसेस है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 8.48 रुपीज का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइज, कंपनी का जो रिजल्ट पेश हुआ अगर हम देखेंगे तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया कंसोलिडेटेड बेसिस की क्वार्टर एंडेड के रिजल्ट। अगर हम फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम है 2535.5 करोड़ का, पिछले साल मतलब मार्च 23 क्वार्टर में 1000.5 करोड़ का इनकम है, जो कि इनकम में बहुत अच्छी ग्रोथ है। एक्सपेंसेस 2435.3 करोड़ का, 23 में 1043.2 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 100 करोड़ का, 23 में 42.6 करोड़ का लॉस है, जो कि इस बार इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 62.9 करोड़ का, 23 में 36.4 करोड़ का लॉस है, जो कि प्रॉफिट भी इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है। ईपीएस 3.65 रुपीज़ का, जो कि 23 से बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिला है। तो गाइस, कंपनी का जो रिजल्ट निकल के आया है कंसोलिडेटेड बेसिस का, चाहे वो क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट कंपनी पेश किया है। यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू ईयर ऑन ईयर में 343% का इंक्रीज किया है और ईयर ऑन ईयर में जो रेवेन्यू है 24 के फाइनेंशियल ईयर में 168% का इंक्रीज किया है और बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला है। अगर हम इसके स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करें तो इनकम है इस बार का 1317 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 553.5 करोड़ का और 23 में मार्च 23 क्वार्टर में 305.7 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस कंपनी का हुआ है 1076 करोड़ का, 23 में पिछले क्वार्टर में 601 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 311.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 241 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 47.7 करोड़ का लॉस है और मार्च 23 क्वार्टर में 6 करोड़ का लॉसेस है।
Quarter on quarter year on year की ऑपरेटिंग प्रॉफिट में इंक्रीज हुआ है। नेट प्रॉफिट 159 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 50.5 करोड़ का लॉस और मार्च 23 क्वार्टर में 4.9 करोड़ का लॉसेस है, जो कि quarter on quarter year on year में इंक्रीज हुआ है। ईपीएस 9.2 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइज कंपनी का जो रिजल्ट आया, चाहे क्वार्टर एंडेड हो या financial ended, guys consolidated standard दोनों के रिजल्ट्स कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया है, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। अगर हम इसके शेयर की बात करेंगे गाइस, तो यहाँ पे कंपनी जो है मार्केट क्लोज होने के बाद इसके रिजल्ट आए उससे पहले ही कंपनी के शेयर में सिक्सटीन सेवनटीन परसेंट का तेजी देखने को मिल चुका और नाइन हंड्रेड सिक्स रुपीज़ पे कंपनी ट्रेड कर रहा है। क्लोज किया nine hundred six point nine rupees पे क्लोज किया, बहुत तेजी से ग्रोथ देखने को मिला है सिक्स सेवनटीन परसेंट का। अगर हम बात करें इसके शेयर्स का गाइस, तो कल के दिन भी इसके शेयर्स में तेजी आने के चांसेस है, इसलिए अगर आप इसके शेयर्स को होल्ड करना चाहते हैं तो आप होल्ड कर सकते हैं, लेकिन आप एंट्री लेना चाहते हैं तो आप एंट्री भी ले सकते हैं। कंपनी बहुत अच्छी इस बार रिजल्ट पेश का बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला है, जो कि गाइस यहाँ पे एक इंडिकेशन देखने को मिल रही है। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।